हर्याना विदान स्वाच चुन्नाव में एक आजाद प्रत्यासी ऐसा भी जो बिगार सकता है बड़े बड़े नेताओं का खेल हर्याना की सबसे होट सीट माने जाने वाली उच्याना विदान स्वाच छेतर में मचेगी खलवली प्रत्यासी दुशन चोटाला बार्टी जनता प्रत्यासी प्रेम लता और कांगरेश के प्रत्यासी बल्राम कटवाल को कड़ी टकर देने के लिए त्यार है यह आजाद उमिदवार भील रहे भारी समर्थन ने उड़ा रखिये बड़े बड़े नेताओं की नींद इस बहला ही करवर मी तलिक करें अरियाना विदा नसवा चुनाओ में सिर्फ दो दिन ही बाकी है बीच में और उससे पहले बड़ी खलगली मतने वाली है अरियाना के चुनाओ में दोस्तो आपको बता देके अर्याना की सबसे बड़ी होड़ सीट कहाई जाने वाली उच्चाना हलका विदान सभा में एक बहुत ही बड़ा दमाका होने वाला है दोस्तों आपको बता दे कि जहां पर बारती जनता पार्टी की उमिद्वार प्रेम लता वहां से चुनाव लड़ रही है तो वहीं कांगरिस के परत्यासी बलाम कटवाल और जन्नाइक जनता पार्टी के सबसे बड़े नेता माने जाने वाले दूसें चुटाला जो की पूरा वसांसद विया इसार से वो चुनाव लड़ रहे हैं सबी पार्टियों ने नेताओं ने कारिय करताओं ने अपने अपने उमिद्वार को जिताने के लिए पूरा एड़ी चोटिया जोर लगा रखा है इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है कि एक आजाद उमिद्वार रगुवीर सर्मा जिनकों की गाउं से बहुत बड़ा समर्थन मिल रहा है और वह भी उचाना की राजनीती में खलवली मचाने को त्यार है रगुवीर सर्मा का दावा है कि वह सभी परत्यासियों को पचाड कर उचाना विदान सभा सीट पर जीत हासिल करेंगे और बड़े बड़े कही जाने वाले नेतां को पस्त करेंगे रगुवीर सर्मा का दावा है कि जो उच्चाना अब तक पिछड़ा रहा है उसको नमबर वन बना देंगे हरियाना में रगुवीर सर्मा के चुनाव परचार के दोरान गाउं में जो भी सभा करते हैं वहां पर उमरतिय बारी संख्या में बीड उच्चाना विदानस्वा सीड़ से आज़ाद उमिदार रगुवीर सर्मा का बड़ा दावा उनके साथ है उच्चाना की जनता का आसिरवाद रगुवीर सर्मा ने कहा कि 21 सक्टूबर 2019 को होने वाले विदानस्वा चुनाव में वहां बड़ी जीत हासिल करेंगे और बड़े बड़े नेताओं को पिछे छोड़ेंगे रगवीर सर्मा के कार्य करताओं का दावा के बड़े बड़े नेताओं के पाउं के तले से जमीन खिशक जाएगी जब 24 अक्तूबर को चुनाओ नतीजे आएंगे और रगवीर सर्मा उच्चाना हलके से जीत हासिल करेंगे धन्यवाद दोस्तों देखते रहे सच की आवाज आप देख रहे हैं सच की आवाज सच आएगा सामने जूट होगा बेनकाब सच की आवाज दो सुब्सक्राइब करें साथ में इस पैला इकन पर मी कलिक करें